जाए तो कि तो आज की लिक्चर के अंदर हम पढने वाले हैं कि ट्रांजेक्षिंग ठीक तीके तेड़ा बेस के अंदर हमने लास में पड़ा था कि डिफरेंट टाइप्ट आपको बताया था कि कि तरीके से आप या डियराव में उसको ट्रांजच करवा कर वा सकते हो ठीक है बदल सकते है तो इस के बारे में हम आज के लेक्टर के अंदर पढ़िए यहाँ पर दो तुपिंक दियो है कि इस तरीके से होता है उसको को मैंटेन करने के लिए उसकी प्रॉपर्टी कौन कौन सी होती है धिक और हमारे पास आज की लेक्टर के अंदर थे के फेलने के हमारे ट्रांजक्शन एक्टर लेक्शें के बारे में बस्क्रार आंध both बहुत सारे इंस्रेक्शन उसके अंदर दीवी ओटीए जैसे आप किसी भी प्रोग्रामिंग आप करते है तो प्रोग्राम के अंदर क्या होता है कि आप सम्टिंग सिर्फ लेंगरिज में हेलो भी लिखना हो तो आपको पहले क्या लिखना हो लाइबरेटी फाल अटेज्ट क होने वाला हो आपको नहीं पता ही चलेगा तो यह सारे क्या होगी फंक्शनलिटी होगी आपको यह लिखना ही लिखना पड़ता है ठीक है तो बैक्रांड में हम कभी भी अपना ट्रांसफर करते है तो जैसे हमें जिसके अकांट में डालना उसका नंबर डाल दिया और हमार वापिस उसके अपान में जाएगा तो वहां पर देखेगा इतना है देखेगा और उसको वापिस पर्मेंट्ली स्टोर करेगा तो यही आपको यहां पर लोजिकल्ली, मतलब Theorically दीया हुआ है The transaction is set of logically related operations, मतलब बहुत सारे उसके अंदर logically operation होते है त्रहिक है, गुरूप में होते है, जितना भी इसका task होता है, वो सारा एक गूरूप में अगर वो ग्रूप में जितने टास्के खतम नहीं हो रहे तो वो दूसरा तांजेक्शन तब सब नहीं लेता ठीक है तो यह चीज इसके अंदर होगा फिर यह कि अगरा सकता है तो में एक्सेस्ट भी कर सकता हूँ तो में अक्सेस्ट भी कर सकता हूँ तो यह चीज तांजेक्शन के अंदर आती है कि ग्रूप और सुरीज ओफ अग्जेक्शन एक्शन बोलते है ठीक है जो यूजर के परफॉर्म करवा सकता है और उसको देख भी सकता है ठीक है उसके बाद आ जाजा था है कि उसके एग्जांपल के तुम हम उसको समझते है तो अबने यहां पे तीर इकली पट आये तीक तो इसके अंदर बहुत सारे लो लेवल के टास्क हो गए तो पहले तो एक्स अकाउंट वाला जो परसन है वो डेटा प्रस्फर करेगा तो पहले उसके अकाउंट करेगा उसके अंदर कितना डेटा है वो चेक करता है तो यहां पर सही हो गया फिर क्या हो जाएगा यहां पर कि उसकी अकाउंट में बज़ाइब जो थाउसंट इसकर उसने ट्रांसफर किया वह माइनस हो जाएगा तो इसका न्यूव बैलेंस अब क्या हो गया जीरो फिर वो जीरो बैलेंस से वापिस उसके अकाउंट में पर्मगाउंट सुर्वज़ाया फिर उसका अकाउंट यहां से बहित गती तो इस क्या होता है की ओपन करेगा उसके बाद जो उसका नया बैलेंस है और पुराना बैलेंस दोनों को चेक करेगा ठीक हूं चते हैu, पस पर नया बैलेंस के आपन प्लस बैलेंस की यहां पर न्यू बैलेंस आगया फिर जो लास्ट बैलेंस आए उसके पास उसको नहीं बैलेंस के अंदर स्टोर करेगा उसका अकाउंट यहां पर लोज जागी यह भी सीरी जोप टास्क होगी ना अमरे बास तो जबी एक ट्रांजेक्शन होता है तो किसके अकाउंट में से हो रहा है ठीक है ट्रांजेक्शन हो रहा है दूसरे अकाउंट के और दूसरे अकाउंट में जहां रहा है तो यह प्रोसेजर सारी इसके अंदर होती है ठीक है तो आपका पता जला है पर ट्रांजेशन कीस तरीके होता है जो एक्स और वाई के अंदर जितनी भी यह प्रोस हैने की सिस्टम कौन कोंड़ पर्सीजर करता है उसके साथ है कि копावएंग तरौन ऑपंटा शबीजारे कि किसी भी तरीके का थांजिर्षिन होता है तो इसके अंदर कितनी फंक्षानटी चलती है यहां पर मेंटेन की हुई है तो फहले क्या है तो फेलों रेड की आपया है एक समतलब किया ऊपारीब एकाउंट में कितना बैलेंस पड़ा है वो पहले रिड कता है जब भी जब भी उसको ट्राइस अठाइस होता है तो वो मेले उस अठाउंट के अंदर बैलेंस था उसको पहले एक में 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 चाइस इड था सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो इसके लिए यहां पर यहां पर दिया है कि व्राइट ऑपरेशन इस यूजट टू राइट वेल्यों बैक टू देटाबेश के अंदर ठीक है छोबी विए उसकी डेटी हो गया उसका सम्थिक उटने ट्रांसफर ऑच्वर चैनल माइनस होगा उसके बाद उसके डेटाबेश में स्टोर होता है मणालब राइट होता है उस से पहले वह होता नहीं है यहां पर लिखा है न कि जभी डेटा रीड करता है तो पेले गपफ़र के अंदर वह में व्यम्मी में श्टोर होता है वहांपर साली कैलकूलीशन होती है और वहांपर के अंदर जो भी लाष्ट अमाउंट बचेगा वह स्टेफिंद में जितना अंता मिल गया दो एकस हो गए तो एकस के अंदर जोगी वैल्यॉवयॉ आंटा यूसको वापीस डेटाबेज के अंदर ट्रांसफर करा तो राइक नमा फंख्षन चलेगा उसकी ये लास अमांट मेली हो कि एक्सम्दर वो उसके अंदर डेटाबी में ट्रांस्वन करवा तो इस पोसीजर को यहाँ पे एक्प्रेंच की किए और कि अब दो जगह पेटाबी पड़ा हुआ हुआ है तो बफर के अंदर लेगा चारेज़ार मतलब अब उसको क्या करना है कि जो भी 3500 मिला है उसको बाप इस डेटाबेज में श्टोर करवा रहें तो चारेज़ार मतलब तो बफर के अंदर जो वेल्यू पड़ी है वो डेटाबेज में राइट कर देगा तो यहीं पे लिखा हुआ है तो एक्स की फाइनल विल नित्या हो गई यहां पर 3500 यह सेट आप इंस्ट्रॉक्शन उसके अंदर चलती है ठीक है अब जो भी लास्ट अमाउंट डेटाब पालीज में स्टोर हुआ हुआ हुसे कमीट करना वोता मतलब कमीट करने के बाद उसके अकाउंट में हो चिन और माइनस होगा तो तो comment function की मदद से क्या होता है कि जो भी last value उसके अंदर से हुई थी वो permanent हो जाए उसके बाद आप save नहीं कर सकते हो जब तक नया transaction नहीं करते चाहिए उसके बाद रोल बेक उसको undo करवाना है तो सिर्फ एक ही चीज की मदद से हो सकता है कि अगर वो transaction fail हो गया है या फिर किसी क पास उसकी authority है ठीक है तो ही वो undo करवा सकता है ठीक है पर उसको क्या maintain करना होगा दोनों account में से दोनों account को maintain करना पड़ेगा तो यह rollback की permission है ठीक है तो automatically हो जाती है ठीक है अगर करना हो तो commit होने के बाद rollback आप कर सकते हो पर कव जब आप उसके पास authority हो तभी आप उसको roll transaction के अंदर ये चार फंक्शाइटी ही चलती है read, write, commit and rollback, rollback तो optional हो गया तीन चीज़ तो compulsory चलती ही चलती ही चलती है read, write, write, commit, commit ठीक है तो यह transaction था किस तरीके से होता है फिर इसके बाद आ जाता है कि transaction की property हमारा जो second topic था उसके अंदर किन कौन-कौन से rules maintained की होए इन लोग फिर कौन सी होती है किस तरीके से users उसके types कितने होता है तो पहले यहां पे लिखा जो transaction has a four property these are used to maintain a consistency of data database के अंदर जो भी amount जो भी data पड़ा हुआ है उसको एक तरीके से अच्छे थे संभालने की कोशिस करता है जो भी transaction हुआ है उससे पहले का भी data save करके रखता है जो भी transaction हो गया उसके बात का data भी permanently save करके रखता है मतलब consistency रखता है मतलब वह एक ही तरीके का काम बार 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 कर अपर बहुती सही तरीके से कर रहा है उससे consistency रहा है तो यह चीज़ हो गाई इसके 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 रहा है तो इसके चार था नाइप से atomicity, consistency, isolation and durability तो पहले यहां पर लिखा भी atomicity का मतलब क्या हो गया means यहां पर लिखा देगो यह इस diagram के अंदर आपको बताया गया भी means either all successful or not मुलब जो भी आप transaction कर रहे हो तो एक account मेंस हो रहा है दूसरे account में प्लस होगा तो यह पूरा successful होगा तो भी तो ही आपका transaction गीना ज जाएगा नहीं अगर आपने transfer करवा दिये पर उसके account में पहुचे ही नहीं तो यह transaction क्या हो जाएगा फेल हो जाएगा उसका भी time रहता है ठीक है तो यह अंदर आता है फिर consistency consistency मतलब क्या हो गया कभी भी आप किसी account में से transfer करवाते हो दूसरे account में पहुच रहा है ठीक है औ और वहां पर जाने के बाद वो फूरे transaction को चेक करता है आपके account में से cut हो गया है पर उसके account में पहुचा नहीं है तो पूरा transaction को बिंता नहीं होती है ठीक है तो यह चीज़ इसके अंदर consistency के अंदर आता है फूरा transaction होगा तो यह consistency maintain करके रखता है वन्ना वापिस जो भी पहले ही हो जाएगा तो आपका जोबी डेटा है जोबी अमांट है वह फिक्स करना होता मैंड़ कमिट करना होता इसके बाद उसके अंदर कोई भी changes होगा नहीं ठीक है अगर changes नहीं होगा तो तो भी आपका account के अंदर और कुछ deduction भी नहीं होने वाला ठीक है तो भी आपका आइसोलेशन कर दिया तो आपके account में से कट गया तुसरे account में से जमा हो गया तो यह पूरी एक durability होगी मतलब है फीर isolation मतलब क्या हो गया कि वह चेक करता है कि पूरी प्रोसेजर है वह हुई है कि नहीं हुई है ठीक है मतलब transaction वाली जो पूरी प्रोसेजर है जितने भी आप transaction करवा रहे हो एक साथ या एक करवा रहे है तो यहां पर हुई है कि नहीं हुई हो चेक करता है अगर वह हो गया हो तो उसको isolation के अंदर दालेगा ठीक है तो यह atomicity, consistency, durability और isolation जभी भी पूरी होती है तो वापस आप नहीं transaction करवा सकते हो मतलब वापस यहां पर देखो arrow से start होता है ठीक है उसके बाद आजाता है कि consistency, consistency के बाद यहां पर आजाता है durability और isolation जब तक यह पूरी प्रोसेजर यहां से खतम नहीं होती तब तक नहीं transaction आपका start नहीं होता ठीक है तो atomicity क्या होती है consistency, isolation, durability तो इसके बारे में हम और आगे जाने तो इसके सारव चितने भ इसके बारे में हमने पढ़ा तो उसको हम detail में पढ़ने वाले ठीक है तो यहां पर लिखा हुआ है कि पहले तो atomicity के अंदर क्या है कि इट स्टेट इट स्टेट ओल ऑपरेशन आप टांजेक्शन टेक प्लेस एट वन्स इफ नॉट टांजेक्शन इस अबॉट अबॉट है कि जब तक आप किसी भी तरीके का ट्रांजेक्शन करवाते हो तो वह एक जगा जब तक नहीं लेता ठीक है और पूरी तरह से चक्चे सोली नहीं होता तब तक वह आगे नहीं बढ़ता और किसी भी तरीके की प्रॉब्लम इसके बीच में आ गई तो वह क्या गत देता है उस टांजेक्शन को अबॉट करता है मतलब आधा टांजेक्शन वह कभी भी नहीं करेगा आपके अकाउंट में कट गया पर उस अगाउंट के अंदर जो भी कटींखोरी है ठीके जो भी तरांजेक्शन हो रा है वो पुरा कभी भी आता नहीं करेगा तो पुरा एक साधी करेगा वन्ना ओ एक जो वन्ना ओ टांजेक्शन अबॉट हो जाएगा एक तो यहाँ पर नीचे भी लिखाओ देक तो पर पांसो रुपे के से मैं ट्रांसफर कर दो टाइसा रुपे कभी भी बूश करने पांसवर नहीं होगा इच ट्रांजेक्शन इस ट्रीटेड एज वन अंट यूनित वन यूनित जो भी आपका ट्रांजेक्शन हो राहे इच वो एक यूनित के पॉम में होता है एंड इधर दो कम प्लिशन और इस नोट एक्जिकूट इपने अगरर को गारन टो एक कंप्लिशन जब तर नहीं हो रहेगा तब तक रहेगा अगर नहीं हो रहे जो गया कि आपका ट्रीटेड था अगूरा खतम हो जाएगा मतलब जैसा था वैसा पेले कर देगा तो यह चीज्ज इसके अंदर ही तो आपरेशन आते यह होगा तो अगर नहीं हो रहा तो वह बोट होना चाहिए थीक तो इसके बारह में लिखाए कि ट्रांजेक्शन आपके हुए वह आपको यहां पर दिखाई देगे ठीक है तो इस तरीके से के ट्रांजेक्शन वह कभी आता नहीं होता दूसरी बात होगा तो पुरा होगा वना अबोड कर देगा ठीक है तो उसका एक्जम्बल में हम यहां तो यहां पर एक्जम्बल के फॉर्म में आपको दिया हुआ है कि लेट्स एजूम्टेट फॉलोवें ट्रांजेक्शन हो रहा है उसका नाम क्या यहां पर टी है कंजिस्टिंग ऑफ टीवन एंड टीटू ठीक है तो उसके दो पार्स है टीवन एंड टीटू जिसका अकां टीक है ट्रांस्फर मनलब एक पास शिक्स हंडरेड है और बिके पास थ्री हंडरेड है गास्ट्रांस्पर का प्रोसीजर वहीं तो देखो रॉंड के पास पहले में पंदर सब्सक्राइब जो मील अकाउंट होगा उसकोमान पढ़ा उसको करेगा और वापेस पंदर जो ते जिस हुआ अमाउंट मलब 600 थे उसमें से 100 माइनस की है हमने उसके बास बचे कितने अब 500 बचे तो उसके पर्मेनन डेटाबेस के अंदर 500 करें तो यह उसके बाद टीटू के बाच जाएगा और उसका अमाउंट पेले डेटाबेस में से पढ़ेगा बबबर के अंदर 500 ट्रांसपर करेगा तो प्लस कर देगा ठीक है तो क्या होगे उसका टॉटल अमाउंट उसके बाद 300 अब उसकी फाइनल अमाउंट होगी 400 उसके डेटाबेस के अंदर स्टोर करेगा मतलब जभी भी यह टांजेक्शन खतम होगा तो ए के पास 500 और भी के पास 400 बचेगा त से पहले कभी वह साइकल कंपलीट नहीं होता थीक है तो यह चीज़ इसके अंतर तो उसको यहाँ पर नीचे भी एक्स्प्लेंट किया हुआ है कि आप्टर कंपलीशन अब ट्रांजेक्शन एक कंजिस्ट ऑफ 500 जैसे मैंने आपको बताया एंड बी कंजिस्ट ऑफ और अब एकिन अब सार gonna घोएशी के फेल हो गया तो आप्टर कंपलीशन ऑफ ट्रांजेक्शन ऑफ प्रांजेक्शन नहीं हुआ loves मगर अंदर कंजिस्ट्न को जैसे मलें बट कंपलीशन ऑफ ट्रांजैक्शन और कंपलीट मगर ट्रांजेक्शन नहीं हुआ then the amount will be deducted from a मतलब a में से माइन हो गया but not added to b मतलब b के अंदर transfer नहीं हुआ a में से cut हो गया b में transfer नहीं हुआ this show the inconsistence data मतलब database के अंदर consistency maintained नहीं होती है मतलब एक में से minus हो गया but दूसरे में 100 जमा नहीं हुआ तो maintain नहीं हुआ consistency maintained नहीं हो मतलब balance सही रहना चाहिए तो in order to ensure correctness of database state the transaction must be executed in entirely ठीक है वो check करता है कि यह पूरा transaction है unit है हुआ कि नहीं हुआ अगर नहीं हुआ तो पूरे transaction को check करता है अगर नहीं हुआ तो क्या करतेगा वाफिस rollback कर देगा मतलब बॉटमेटिकली जेसके account में कट है तो इसके account में वाफिस से वह इसा चिक्ता कटा था उतना डागा वाफिस उसको transaction करना बड़ा कभी गभी ऐसा होता है कि हम हमारे amount transfer करते है तो क्या हुजा तक बीच में net slow या किसी और कारण छे हमारा transaction बीच में रुख जाए या पी पूरी process हुई है पर उसके account में जमाई नहीं हुए तो वाफिस क्या हुजा जाए कि इस transfer account has been failed ऐसा कुछ आ जाता है ठीक है तो हमें वाफिस से transaction चालो करना वड़ता है ठीक है तो इस तरीके से यह पूरी cycle transaction की use होने वाली है ठीक है तो यह इसका example भी आपको यहां पर दिया हो था आप उसको explain भी कर सकते हैं फिर उसके बाद consistency वह कैसे maintain होती है जो भी यहां पर दिया हुआ है तो integrity constraints are maintained मतलब जो भी integrity मतलब क्या होगी उसके अंदर जो भी complexity आने वाली है उन्ग लोग ने पहले से प्रेपेर करके रखाये पर यह से यह से प्रॉब्लम के अंदर आ सकते है तो integrity का मतलब क्या हो गया complexity और constraint मतलब क्या हो गया उसके rules होगी इसके अंदर आ रही है उसके सारे rules पहले डिफाइन करके रखे होगी उन्डोग तो integrity constraints are maintained मतलब जो भी complexity आ रही है ठीके वह rules के मुताबिक maintain हो रही है के नहीं हो रही है तो transaction हो जाएगा अगर नहीं हो रही है तो इसके transaction abort कर दिया जाएगा ठीक हो डायरेक्टी हो जाता है अमें वेट नहीं करना पड़ता है दो दीन तीन दीन चार्ज है इसके काम में होए है कि नहीं होए ठीक है तो तुरंथ हो जाता है यह सारी बहुत ही फास्ट वे से जाता युट अभी चल दीक है घ्या है तो देटाबेस इक्षटन वेपर और आपर हो जबी अब डाभी होँ डांस्पर करते है तब हो डेटाबेस के दिया जो डिवी चुटों करके द्यक्ली डाखता है ठीक है दांज सिस्टेंस प्रोपर्टी ओब डेटा बेस टेेट सेट डेटाबस के अंदर जो भी कंजिस्टेंसी मेंटेन हुई एटेट एवरी ट्रांजेक्शन छीद रिपके अन्दर, वो दूनों अब्जेक्शन कंपरेटे करता है कि फुरी यह त्रांजेक्शन कंप्रीट हुई हुई है कि नहीं मलब कंजिस्टेंस से मेंटेन हुई है कि नहीं हुई वह चेक करके चेक करता रहता है ठीक है तो इस तो आपको रीड ओपरेशन में जाएगा और अकांट में आप ट्रांसपर कर रहे हुआ से रीड ओपरेशन में से राइट ओपरेशन में वहलब कंजिस्टेंस स्टेंस की बजलती रहती है ठीक है फिर उसको एक्जांबल के फॉम में भी आपको यहां पर दिखाया हुआ है ड़्या कि अट्वी अमाउंट मस्ट भी में 15 और आपको रहता अहं जो है उसको नेकिन बनाना ह involves přेंगत इक आहां पर फैकर टोंदक टोटल पर टेंसस Facebook त्रांसटेंस नहीं मिर था ने चैना होगा उसके पहले hacerlo होता है तो पहले होता है कि 600 प्लस 10- marry मतलब होने के बाद यहां पे जिसके अकाउंट में ट्रॉटल होना चाहिए 900 ठीक है तो यह मतलब भी उसने क्या है जिसके अकाउंट में रहा है धीजिए और न ensigo चाहिए तो यह चीजिस के अंदर मेंटेन होती रहती है तेरफोर देटाबीज इस कंजिस्टेंज तो हमारा सारा डेटा क्या है कंजिस्टेंज इनकेस वेन इस कंप्लिटेट बद्टीटू फेल दें इन कंजिस्टेंज अकर मैंने आपको पहले बता एक कि अकांट में इसे ट्रांसवर हो गया बद्दूसरे अकाउंट में से ट्रांसवर नहीं ही वात वह गया कि इनकेस्टेंज प्र उसके बाद आ जाता है की आईसोलेशन कि इस अगजेशन का मतलब क्या हो गए कि इट सो देटा वीचिज यूजड इस एट टाइम आप एग्जुगिशन उस टाम पर कौन सा डेटा टांजेक्स हो रहा है टीक है एग्जुगिशन ट्रांजेक्शन केननों भी यूज्ट अचाहिए मतलब जो भी हमने डेटा ट्रांसफर करवा है तरवाया है ताइम पे और दूसरे ट्रांजेक्शन के टाइम पे वही देटा है कि नहीं वह चेक करता है मतलब यह समयने 100 माइनस को भी दूआ पर 100 होने चाहिए ठीक है तो यह कंजिस्टेंसी मेंटेन होगी जोनु जगह पे सो हो गए तो आइसोलेशन भी यहां पर चेक करता है तरस्फ एक जंट में से कंपलिट नहीं होता तब तक वह दूसरे ट्रांजेक्शन को यहां पर हैंडल नहीं करता तो इसको हैंडल नहीं करता कि तो उसका एक्जांपल यहां पर आपको दिया हूं इन आई स्वलेशन है Cisco ट्राइं Milena भान प्रांजम्द आसं hesitation खटो रहा है यूज न यूजिंगे डेटा अग्टी मिर इंग नहीं है तो तक टीवन एंड्स नहीं तब तक टीटू है सेकंड ट्रांजेक्शन वह अपना डेटा टांजेक्शन डेटा इटम यूज नहीं कर सकता तो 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 एंडिकेर तो परफोमस अब डेटा बेज के अंदर ढूब हमाराओ है पड़ा हुआ है उसको उसकी परफॉमेंस किस तरह एगी वो मेंटेन हो रहा है कि नहीं हो रहा है उसको बार बार वह चेक करता है is state देट जर्चैंट मेड नेंटमाड में चेंजी मंड़ले वो चेक करता है कि जब आपका द्रंजेक्टिन कह Vanag Meinung मौड में है कि नहीं हुआ अगर हुआ है तो फिर्मेलय कमे द्चैनोल कमूं में है कि नहीं है दो वह भी वह कहась फिर उसके बाद they cannot be lost by erroneous operation और quality transaction और वाइटर सिस्टम फिले तीन तरीके के एरर इसके अंदर आते हैं और operation फोल्ट हो गई transaction होते हैं टाइम operation खतम हो गया या फिर सिस्टम फिले मतलब आपका laptop PC मोबाइल बंद गया ठीक है बीच में इस तरीके की जो एरर आती है उसमें वो data lost नहीं करता है वो क्या करता है कि जो भी आप आप transaction हुआ है आपके अकाउंट में खटा पर उसके अकाउंट में नहीं होगा पर आपके बीच में क्या होगा कि आपका laptop या PC बंद हो गया या मोबाइल बंद हो गया तो वो आपिस रॉल बेक करते हैं ठीक है फिर है कि when transaction is completed जब transaction complete होता है then database reaches the state known as a consistent मतलब उसके पास भी एक consistent state होता है म permanently वहाँ पर पहुच जाता है वहाँ पहुचने के बाद उसके अंदर आपकुस भी changes नहीं करते हैं जब तक नहीं आप स्टार्ट नहीं करते है जब तक नहीं होगा ठीक है इवन जब ट्रांजेक्शन हो गया आपके आपके आपका पैसा जमा भी हो गया है ठीक है और कंप्लीट हो गया है फिर आपका system या laptop बंद हो गया या mobile बंद हो गया तो भी आपका data वहाँ से lost नहीं होता जैसा है जाहीं रही नहीं होता है तो इस तरह के से जितने भी transaction हमारे हो रहे है तो सारे चार डी मदद से हो रहे है तो इन जो भी हो दो this जिया पने बड़ाथ正 आपने वाले ख़िक में पढ़ने अब ही इसके दो लेक्छर वार किये तो इस안 अच्छे सब्सक्राइब करें तब आपको प्रबलेम धीई तो आजका लेक्टर यहां तक ही रखते हैं तैंक थैंक यू